गुड मॉर्निंग गाइस, आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज हम Assistant Professor का फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं इसके बारे में बात करेंगे। तो फॉर्म फिलअप करने से पहले हम इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि संस्कृत शिक्षा विभाग की तरफ से 200 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इस वैकेंसी के अंदर मॉडिफिकेशन भी किया जा सकता है। हो सकता है कि इसके अंदर पदों की संख्या को कम या ज़्यादा भी किया जा सकता है। तो अभी पदों की संख्या जो है वो 200 पद है, ठीक है। और इसके अंदर टोटल 15 सब्जेक्ट हैं जिसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है, ओके। तो इसके अंदर जैसे हिंदी, हिंदी के अंदर 37 पोस्ट हैं, इंग्लिश के अंदर 27 पोस्ट है, पॉलिटिकल साइंस के अंदर नंबर ऑफ पोस्ट 5 है, हिस्ट्री के अंदर नंबर ऑफ पोस्ट 3 है, सामान्य संस्कृत के अंदर 38 है, साहित्य के अंदर 41 है। ऐसे करके टोटल 15 सब्जेक्ट है जिसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है संस्कृत शिक्षा विभाग के द्वारा, ओके। और इसके अंदर सीरियल नंबर 1 से लेके 10 तक तो पहले से भी वैकेंसी निकाली गई थी, लेकिन जो 11 से लेके जो 15 तक जो सब्जेक्ट हैं इनकी वैकेंसी फर्स्ट टाइम निकाली गई है, ओके। सो अब हम चेक आगे की ओर बढ़ते हैं थोड़ा और इसके अंदर अपन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं, अर्हताएँ देख लेते हैं, इसके अंदर शैक्षणिक योग्यताएँ क्या-क्या है वो देख लेते हैं। तो इसके अंदर जो सीरियल नंबर 1 से लेके जो 4 हैं उसके अंदर जो शैक्षणिक योग्यता है पहले वो देख लेते हैं हम। तो सबसे पहले हम ऊपर चल के देख लेते हैं सीरियल नंबर 1 से 4 में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और उसके अंदर कौन सी शैक्षणिक योग्यताएं हैं। सो सीरियल नंबर 1 से 4 में, सीरियल नंबर 1 से 4 में 1 नंबर पे हिंदी, सेकंड नंबर पे इंग्लिश, थर्ड नंबर पे पॉलिटिकल साइंस और फोर्थ नंबर पे हिस्ट्री। तो सबसे पहले हम इन सीरियल नंबर 1 से 4 में शैक्षणिक योग्यताएं देख लेते हैं। इसके अंदर नंबर 1 पे जो शैक्षणिक योग्यता है वो होनी चाहिए आपकी जो मास्टर डिग्री है उसके अंदर आपके मिनिमम 55% होनी चाहिए, ओके। सेकंड नंबर पे, सेकंड नंबर पे आपको नेट और सेट क्वालिफाई होना चाहिए। ओके, थर्ड नंबर पे आपके पास में पीएचडी की डिग्री होनी चाहिए। ओके, तो अगर आपके पास में पीएचडी की डिग्री है तो आपको नेट और सेट की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये आपकी तीन योग्यता इसके अंदर शैक्षणिक योग्यताएँ। फर्स्ट नंबर पे आपको मास्टर डिग्री में मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट होने चाहिए। सेकंड नंबर पे आपका नेट और सेट क्वालिफाई होना चाहिए। थर्ड नंबर पर में आपका पीएचडी की डिग्री है तो आपको नेट और सेट की ज़रूरत नहीं है। ओके ओके और अब हम देखते हैं सीरियल नंबर फाइव से लेके फिफ्टीन तक शैक्षणिक योग्यताएँ क्या क्या होनी चाहिए। तो सीरियल नंबर फाइव से लेकर फिफ्टीन तक जो शैक्षणिक योग्यताएँ हैं उसके अंदर नंबर वन पे होना चाहिए कि जो आपकी आचार्य डिग्री है उसके अंदर minimum fifteen percent fifty five percent sorry marks होने चाहिए। उसके अलावा जो सेकंड और थर्ड शैक्षणिक योग्यताएँ वो भी इसमें भी सेम ही है जो पहले वाले में थी। तो सेकंड नंबर में नेट और सेट क्लियर होना चाहिए, थर्ड नंबर पर पीएचडी की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपके पास पीएचडी की डिग्री है तो नेट और सेट क्वालिफाई होना ज़रूरी नहीं है। ओके, सो ये अपनी शैक्षणिक योग्यता के बारे में हमने बात की है, जो कौन कौन सी शैक्षणिक योग्यताएँ होनी चाहिए। अब हम थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं इसके अंदर अर्हता संबंधी क्या क्या है। ओके, तो सबसे पहले शैक्षणिक अर्हता संबंधी प्रावधान क्या क्या है। अगर आप फाइनल ईयर के अंदर हैं तो भी आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, अंतिम वर्ष की परीक्षा में भी सम्मिलित हो सकते हैं। ओके, लेकिन आपको जब भी इसके साक्षात्कार होंगे, इंटरव्यू होंगे, तो उसके टाइम में आपको अपनी शैक्षणिक अर्हता की सबूत देने पड़ेंगे। ओके, जो भी आपका सर्टिफिकेट होगा वो आपको साक्षात्कार के टाइम में, इंटरव्यू के टाइम में आपको दिखाना पड़ेगा। ओके, सेकंड आपका जो पे मैट्रिक लेवल है वो क्या होगा, ग्रेड पे सिक्स थाउजेंड है इसके अंदर राज्य सरकार के नियमानुसार। फिर हम देख लेते हैं इसके अंदर आयु सीमा। आयु सीमा जनरली इसकी आयु सीमा है एक एक दो हज़ार पच्चीस तक। आपकी आयु सीमा मिनिमम ट्वेंटी वन होनी चाहिए और मैक्सिमम फोर्टी ईयर से कम होनी चाहिए। ओके, अभी आपको सीरियल नंबर वन से टेन तक आपको सीरियल नंबर वन से लेकर टेन में जितने भी सब्जेक्ट थे उसके अंदर आपको थ्री ईयर की एज रिलैक्सेशन दिया गया है। ऊपरी आयु सीमा में तीन वर्ष की अतिरिक्त छूट दी गई है। लेकिन सीरियल नंबर ग्यारह से लेकर पंद्रह के अंदर जिसकी वैकेंसी फर्स्ट टाइम निकली है उसके अंदर कोई भी आयु सीमा में छूट नहीं है। ओके, उसके अंदर कोई भी आयु सीमा के अंदर छूट नहीं है। तो अभी हम कैटेगरी वाइज देख लेते हैं किस कैटेगरी को कितनी छूट दी गई है आयु सीमा के अंदर अंदर एज रिलैक्सेशन कितना दिया गया उनको, तो वो हम वन बाय वन देख लेते हैं।
तो पॉइंट नंबर वन पे अगर male candidate S C S T O B C M B C या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं तो उनको फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन है। सेकेंड नंबर पॉइंट पर अगर वुमेन कैंडिडेट है जनरल कैटेगरी से है तो उसको फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन है। थर्ड नंबर पे अगर वुमेन कैंडिडेट है S C S S C से हैं एस टी से हैं बी सी से हैं एम बी सी से है या ई डब्ल्यू एस से हैं तो उनको टेन ईयर का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। और अगर वुमेन कैंडिडेट है जो कि विडो और डाइवोर्स हैं तो उसके लिए कोई भी अधिकतम आयु सीमा नहीं है, ओके। तो ये सब कैंडिडेट के लिए एज रिलैक्सेशन था जो हमने अभी देखा है, ओके। अब इसके अंदर हम आगे देखते हैं इसकी चयन की प्रक्रिया क्या है। चयन की प्रक्रिया के अंदर फर्स्ट नंबर पे इनका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, बाद में इसका इंटरव्यू होगा, साक्षात्कार होगा। अब परीक्षा का स्थान और माह क्या है वो अभी डिसाइड नहीं हुआ है, जैसे ही डिसाइड होगा तो हम उसके बारे में भी बात करेंगे, ओके। थर्ड नंबर पे आपका परीक्षा का पाठ्यक्रम, योजना और पाठ्यक्रम, वो भी अभी डिसाइड नहीं हुआ है, जैसे ही संस्कृत शिक्षा विभाग के द्वारा निकाला जाएगा वो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और आवेदन की अवधि क्या है, तो आवेदन फॉर्म फिलअप करना शुरू हो चुके हैं, 22 जनवरी 2024 से फॉर्म फिलअप करना शुरू हो चुके हैं और 21 फरवरी 2024 तक फॉर्म फिलअप करे जाएंगे। तो वन मंथ के अंदर अंदर फॉर्म आपको फिल करना है। तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि आप जितना जल्दी हो सके फॉर्म फिलअप कर लीजिए, क्योंकि अगर आप लास्ट टाइम में फॉर्म फिलअप करते हैं तो फिर वो सर्वर डाउन वगैरह की प्रॉब्लम रहेगी। तो इससे अच्छा है कि आप ऐसी प्रॉब्लम फेस करने के बजाय जितना जल्दी हो सके अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिए, ओके। तो आवेदन की प्रक्रिया, तो ये अभी हम एस एस ओ पोर्टल पर कैसे लॉगिन करते हैं और वहाँ पे जाके हम स्टेप बाय स्टेप देख लेंगे कि आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना है, ओके। सो हम जल्दी से नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं, आपको क्या करना है। अभी इसके अंदर जो स्कीम एंड जो सिलेबस होगा एग्जामिनेशन का वो हम देख लेते हैं, इसके अंदर एग्जाम किस अकॉर्डिंग होंगे। तो इसके अंदर आपके रिटर्न एग्जामिनेशन अंदर अंदर तीन पेपर होंगे, पेपर फर्स्ट, पेपर सेकंड और पेपर थर्ड। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड होंगे वो आपके सब्जेक्ट वाइज होगा, जो भी आपकी पोस्ट होगी उसके जो कंसर्न सब्जेक्ट होंगे वो होंगे, सेवेंटी फाइव मार्क्स होंगे ईच। और थर्ड पेपर होगा जनरल स्टडीज ऑफ राजस्थान, वो भी आपका फिफ्टी मार्क्स का होगा। तो फर्स्ट पेपर में आपको थ्री आवर्स मिलेंगे, सेकंड में थ्री आवर्स और थर्ड में टू आवर्स मिलेंगे। तो टोटल आपके टू हंड्रेड मार्क्स होंगे। उसके बाद में आपका जैसे ही आप ये क्वालिफाई करते हैं तो आपका इंटरव्यू होगा, ओके। तो इंटरव्यू आपका ओनली ट्वेंटी फोर मार्क्स का होगा। ये हमने पेपर की स्कीम और रिटर्न एग्जामिनेशन और इंटरव्यू के बारे में हमने बात कर ली कैसे होगा, ओके। सो ये हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट थे नोटिफिकेशन के वो हमने कवर कर लिए हैं। अभी हम नेक्स्ट पीडीएफ में जाते हैं और हम डिस्कस करते हैं कि आपको ये ऑनलाइन Assistant Professor का फॉर्म फिल कैसे करना है। ओके, तो ये फॉर्म फिल करने से पहले आपके पास में जो भी सर्च इंजन अवेलेबल है, मोजिला, इंटरनेट एक्सप्लोरर और क्रोम, तो उसके अंदर आपको सिंपली गूगल के अंदर सर्च करना है एस एस ओ लॉगिन। आपके पास में ये वाला पेज डिस्प्ले होगा, उस पेज के अंदर आप क्लिक करेंगे तो आपको एस एस ओ लॉगिन वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो ये आपका एस एस ओ लॉगिन वाला पेज ओपन हो गया। इसके अंदर दो तरह के कैंडिडेट हो सकते हैं। फर्स्ट कैंडिडेट वो होंगे जिन्होंने जो फर्स्ट टाइम फॉर्म फिलअप कर रहे हैं और उनके पास में S S O I D वगैरह नहीं है, तो उनको क्या करना है, उनको सिंपली रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके अपना फॉर्म फिलअप करना, वो रजिस्ट्रेशन करना है और उसके अंदर आपको S S O I D generate हो जाएगी और उसके बाद अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पे कैंडिडेट वो होंगे जिनके पास already S S O I D है, उनको simply S S O I D login करना है, यहाँ पे अपने S S O I D enter करना है, फिर उसके अंदर पासवर्ड एंटर करना है और कैप्चा एंटर करना है और लॉगिन करना है। ओके, जैसे आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह का डिस्प्ले ओपन होगा। उसके अंदर आपको लेफ्ट साइड के अंदर रिक्रूटमेंट पोर्टल करके एक आइकॉन दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप रिक्रूटमेंट पोर्टल पर क्लिक करते हैं तो आपके पास में एक पेज डिस्प्ले होगा। उस पेज के अंदर लेफ्ट साइड के अंदर तो आपको दिखाई देगा नोटिफिकेशन और राइट साइड के अंदर जो भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है उनके बारे में दिया होगा। जैसे अपने अपना सबसे लास्ट के अंदर Assistant Professor Sanskrit college education 2024 दिया गया है, तो आपको सिंपली अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है और आप फॉर्म फिलअप करना यहाँ से शुरू कर सकते हैं। ओके, सो जैसे आप अप्लाई ऑनलाइन पे करो क्लिक करोगे तो आपके पास में जो भी पोस्ट इसके अंदर है उसके अकॉर्डिंग पेज डिस्प्ले हो जाएगा। अब इसके अंदर जो भी आपको इंग्लिश, हिंदी जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके अंदर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सपोज आपका, आप पॉलिटिकल साइंस के अंदर फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आपको पॉलिटिकल साइंस के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप होगा आपका, इस तरह का एक डिस्प्ले ओपन होगा, O T D R, O T R data review. O T R data review के अंदर आपको अपनी जो भी इन्फॉर्मेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वो आपको वेरीफाई करनी है। जैसे आपका कैंडिडेट नेम क्या है, father's name, date of birth, gender, Rajasthan resident candidate, category कौन सी है आपकी, स्पेशली एबल्ड कैटेगरी है। तो ये आप एक बार डेटा आपको वेरीफाई करना है कि आपका सारा डेटा करेक्ट है और नहीं। अगर आपका डेटा करेक्ट है तो, तो आप डायरेक्टली प्रोसीड बटन पे क्लिक कर सकते हैं। प्रोसीड बटन पे क्लिक करके अपना नेक्स्ट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो भी आपको आगे स्टेप करना है। अगर आपका डेटा करेक्ट नहीं है तो आपको अपडेट बटन पे क्लिक करके आपको डेटा के अंदर करेक्शन करना, जो भी आपका रॉन्ग डेटा है। ओके, तो सपोज अभी आपका सारा डेटा करेक्ट है तो आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड बटन पर क्लिक करते हैं आपके पास इस तरह का डिस्प्ले ओपन होगा। उस डिस्प्ले के अंदर आपको सबसे पहले तो आपको बेसिक डिटेल है, जो भी आपकी बेसिक डिटेल है, जैसे आपका candidate name, gender, father's name, mother's name, date of birth, age, category, whether you are specially abled category और नॉट. तो ये सारी डिटेल आपको फिल करनी है। फिल करने के बाद ये डेटा सेव करना है। सेव करने के बाद आपका नेक्स्ट आएगा पर्सनल डिटेल। इसके अंदर आपको अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है। ओके, और थर्ड नंबर पे जैसे आप इस पेज को सेव करोगे आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसके अंदर आपको अपनी क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस एंटर करना है। तो क्वालिफिकेशन के अंदर आपको टेंथ, क्वालिफिकेशन के अंदर आपको सबसे पहले टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, इन सब के मार्क्स आपको एंटर करने हैं। वेदर आपके पास में सी जी पी ए है या परसेंटेज है, वो आपको इसके अंदर एंटर करना है। और उसके बाद में whether you have any experience और not, you have to mention in this form. Okay, जैसे ही आप अपनी क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस डिटेल एंटर करते हैं तो आपको नेक्स्ट बटन पर प्रेस करना है और सेव और नेक्स्ट बटन। और फाइनली आपके पास में लास्ट पेज ओपन होगा। लास्ट पेज के अंदर आपको अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। तो फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने से पहले आपको कुछ चीज़ें अपने माइंड में रखनी है, तो वो हम डिटेल से देख लेते हैं कि फ़ोटो और सिग्नेचर में क्या-क्या ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। तो सबसे पहले आपको फ़ोटो अगर फॉर्म फिलअप करने से पहले आपको अपने पास एक सिग्नेचर और फ़ोटो वो आपको स्कैन करके अपने पास रखने हैं। तो अगर आपकी जो फ़ोटो है, <clears throat> फ़ोटो के अंदर आपको minimum six year, maximum six year old होनी चाहिए, इससे ज़्यादा ओल्ड फ़ोटो नहीं होनी चाहिए आपके पास में। सेकंड, आपकी जो फ़ोटो होगी उसको जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। उसकी साइज़ होनी चाहिए three point five centimetre by four point five centimetre, ये उसकी साइज़ होनी चाहिए। और उसका रिजोल्यूशन कितना होना चाहिए, मिनिमम रिजोल्यूशन होना चाहिए आपका two forty by three twenty और फोर एट्टी बाई सिक्स फोर्टी, ये रिजोल्यूशन होना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपकी इसकी जो साइज़ है वो कितनी होनी चाहिए। तो इस फ़ोटो की साइज़ मिनिमम आपकी फिफ्टी के बी से मैक्सिमम हंड्रेड के बी के बीच होनी चाहिए। इसी तरह हम देख लेते हैं सिग्नेचर के बारे में। तो सिग्नेचर के बारे में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले तो आपको ध्यान में रखना है कि इसकी seven centimetre by two centimetre rectangular box के अंदर ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा बाहर नहीं होनी चाहिए। सेकंड, जो ये भी जेपीजी और जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। मिनिमम पिक्सल इसका two eighty by eighty centi eighty होना चाहिए और मैक्सिमम पिक्सल इसका five sixty by one sixty होना चाहिए। ओके, और इसकी साइज टेन के बी से लेके फिफ्टी के बी के बीच ही होनी चाहिए सिग्नेचर की साइज। ओके, जैसे ही आप फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करते हैं तो आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद में आपको अपना ओटीपी वैलिडेट करना है। आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा और सेकंड आपका ईमेल पे ओटीपी आएगा। ओके, इन दोनों पे आपको अपना ओटीपी आएगा। तो जो भी मोबाइल में ओटीपी आता है आप उसको इस पर वेरीफाई कर सकते हैं। वेरीफाई करने के बाद आप जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में प्रीव्यू आ जाएगा। पूरे फॉर्म का आपको प्रीव्यू मिल जाएगा। प्रीव्यू मिलने के बाद आप उसके अंदर अपना डेटा एक बार वेरीफाई कर लीजिए, आपने जो भी डेटा फिलअप किया वो राइट है या नहीं। अगर आपका डेटा राइट नहीं है तो उसके अंदर अपडेट बटन आएगा, उसके ऊपर अपडेट बटन पर क्लिक करके आप अपना डेटा करेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने डिसाइड कर लिया आपका डेटा करेक्ट है तो आप फाइनली सबमिट बटन आएगा, उसमें सबमिट बटन पर क्लिक करके और अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना Assistant Professor का फॉर्म ईजीली फिल कर सकते हैं। Okay, thank you guys, bye bye.